अपने बयान दर्ज करा दें।
प्रशासन कितने ही दावे कर ले सामान्यता के, लेकिन आज भी गांव में छुआछूत माना जाता है, जिससे शिक्षा का पवित्र मंदिर भी नहीं बचा है। ऐसा ही ताजा मामला है टीकमगढ़ जिले के मोहनगढ़ तहसील के ग्राम पंचायत मस्तापुर का, जहां की माध्यमिक और प्राथमिक स्कूल में शिक्षकों के द्वारा अनुसूचित जाति के छात्र छात्राओं को मिड डे मील का भोजन हाथों में दिया जाता है।
जब बच्चों के अभिभावकों से इस बारे में पूछा तो उन्होंने बताया कि विद्यालय के शिक्षक हमारे बच्चों के साथ छुआछूत मानते हैं, जिस कारण हमारे बच्चों को हाथ में खाना नहीं दिया जाता। यह लगातार 6 से 7 वर्षों से चल रहा है। जब विद्यालय में अध्ययनरत सुरेंद्र और निशा राय ने बताया कि हमको प्रतिदिन हाथों में मध्याह्न भोजन दिया जाता है। जब विद्यालय में खाना वितरण के लिए रेखा स्वयं सहायता समूह की सचिव कमला वंशकार और अध्यक्ष ओमी वंशकार ने बताया कि मेरे समूह में विद्यालय में मध्याह्न भोजन वितरण किया जाता है। पहले मेरे द्वारा भोजन तैयार किया जाता था, लेकिन विद्यालय के शिक्षकों और प्रधान अध्यापक के द्वारा छुआछूत मानने के कारण वह भोजन बच्चों को वितरित नहीं किया जाता है। हमें मजबूरी में राजपूत जाति की महिला को रसोईया नियुक्त करना पड़ा, लेकिन आज भी बच्चों को विद्यालय के शिक्षकों के द्वारा थाली उपलब्ध नहीं कराई जाती है। मोहनगढ़ से अवधेश शुक्ला की रिपोर्ट।
पढ़ती हो? आपको खाना कहाँ मिलता है? यहीं पर? अभी कितने देर पहले मिला? अच्छा, तो आप लोग अभी जो दिख रही बिल्लियाँ वगैरह ये कहाँ से, घर से लाई क्या? यहाँ बर्तनों में नहीं दिया जाता कभी? नहीं? क्यों नहीं दिया जाता?
पानी की व्यवस्था
मालूम नहीं है।
पानी कहाँ से लाते हैं?
पानी कहाँ से लाती है?
पानी की व्यवस्था नहीं है यहाँ पर
विद्यालय में नहीं
और जो यहाँ के रसोईया वगैरह है, यहाँ पर खाना बनता है कि घर से बना के लाते हैं?
है? आपके मस्तापुर विद्यालय में प्राथमिक शाला में हम लोग गए तो वहाँ प्रशासन की योजनाएं अनेक चल रही सुविधाओं के लिए, लेकिन आपके विद्यालय में जो आपकी समूह से खाना बनवाया गया तो अभी बच्चे हाथ में खाना खा रही थी। जब हमने उस बारे में शिक्षकों से पूछा तो उनका कहना था कि समूह वाले हाथ में खाना देते हैं। इसमें क्या है सर?
समूह
सत्यता जी है साहब, 200 थाली रखी, मांज के हमने रख दी।
हाँ। जी।
सर ने बोला आप मांजो धो, इनमें बच्चे खाना खाएंगे।
जी। हाँ।
यहाँ जैसे मास्टर भी ये कहते हैं कि बच्चे खाएंगे,
मास्टर लोग देते नहीं है।
हाँ।
तो वंशकार जी थाली साफ करेगा फिर बच्चे खाएंगे।
हाँ।
तो गांव के हिसाब से हम रह जाते हैं।
तो आपका कहना जी है कि वो छुआछूत मानते हैं?
छुआछूत मानते हैं।
अभी खाना कौन बनाता है वहाँ?
अभी वे राजपूत समाज की बनाते हैं।
जब समूह आपके पास है तो राजपूत समूह समाज की क्यों खाना बना रही है?
ये दबाव से बनाते हैं साहब।
किस चीज का दबाव?
इस दबाव को कि आप छू नहीं सकते हो, आप ये देख नहीं सकते हो, और आपका खाना नहीं लेंगे हम, तुम्हारा
जैसे ले ले रोटी को फेंक दे तो
अच्छा।
समूह मिटवा देंगे।
अच्छा, अगर आप बनाओगे तो आपका समूह मिटवा दिया जाएगा?
बिल्कुल समूह मिटवा दिया जाएगा, किसी और के पास कर देंगे।
आपके गांव में इतनी अधिक छुआछूत मानी जा रही है?
इतनी अधिक मानी जा रही सर। मास्टर ने कही आप घड़ा भर के रख दो, अगर हम घड़ा भर के रखते हैं तो कहते बच्चे पानी नहीं पियेंगे।
नहीं, मैं आंगनबाड़ी कार्यकर्ता
अगर कभी दिन हमने खाना का टिफिन रख दिया तो सारा दिन ऐसा ही खाना रखा रहेगा। आप नंबर दो और हम रख के आए और थोड़ी देर में आप चेक कर सकते हो।
ठीक है,
जी।
अगर कोई भी बच्चा खाना ले ले तो तुम हमसे और कोई कह देना।
मतलब chua chut मानी जाती है बहुत ज़्यादा।
परेशान है साहब, chua chut मानी जाती है। किसी बच्चे को अगर एक हम ऐसा हाथ, हम रहते हैं साहब, गरीब आदमी है, ये हम बुरा कर रहा, लेकिन हम इनका क्यों करें?
आपने शिकायत की कहीं पर? अच्छा, गांव के हिसाब से शिकायत नहीं की।
हम इस दबारे के हिसाब से रह जाते हैं। 20 बार हमारे मीडिया आ चुका, हर चीज आ चुकी। 200 थाली 250 थाली मांझ मांझ के रखी। पार्टी वाले आते, हम खुद खाना बना के देते। कोई शिकायत आई हो, कभी कोई बात आई हो, झंडा के दिन हम खुद हेल्प करते।
मतलब ये मानो कि chua chut मानते हैं इसलिए।
chua chut मानते हैं सर, इसलिए हम परेशान हैं।
अरे शिक्षक को तो माना छुआ छूत।
और शिक्षक शिक्षक मानते हैं क्या
बिल्कुल हम कह नहीं सकते हैं, बिल्कुल शिक्षित मानते हैं। और जो महिलाएं ने हम परवश लगाएं, हम बिल्कुल हार मान चुके हैं।
तो सूखो सामान है तो बना ले, फिर अपन बना के दे सुबह लेत नहीं है।
आज 15 साल से खाना चल रहा साहब, इसी हिसाब से चल रहा,
जो यहाँ के जो आपके यहाँ शिक्षक हैं, मास्टर हैं, वो chua chut मानते हैं आपको?
बिल्कुल chua chut मानते हैं।
कौन कौन है? मस्तापुर के high secondary school, high school और प्राथमिक शाला में बच्चों को हाथों में भोजन क्यों आपके द्वारा परसुआ जा रहा है?
high school, क्योंकि मैं तो अभी हाई स्कूल मस्तापुर में अटैच हूँ, यहाँ पे ओडी लगी हुई है। तो यहाँ की व्यवस्थाओं के बारे में आप पूछ सकते हैं।
नहीं, सारा एक परिचय हो गया सर अब तो।
हाँ,
एक परिचय तो है, लेकिन अभी वहाँ से आदेश नहीं आया है संकुल से,
अच्छा। और दूसरी बात सर
हम लोगों को कोई आदेश नहीं मिला है ऐसा।
कि ऐसा सुनने में आया है कि आपके विद्यालयों में chua chut अधिक मानी जाती है और इसी कारण बच्चों को उनके अभिभावकों ने और तथा समूह संचालक ने आरोप लगाए हैं कि शिक्षकों के द्वारा chua chut मानी जाती है, इसलिए हाथों में भोजन दिया जाता है।
यहाँ पर हाँ
chua chut के बारे में तो ऐसी कोई भी समस्या नहीं है ना, हम लोगों की अभी तक कोई बात नहीं आई है।
फिर हाथों में भोजन क्यों लगातार 5-7 वर्षों से दिया जा रहा है?
हाथों हाथों में भोजन भी नहीं दिया जाता है।
अभी हमारे
क्या है एक्चुअली प्रॉब्लम यहाँ ये है, पानी की समस्या है।
हमारे पास प्रूफ है सर।
नहीं, ग्रामीणों जो अभिभावक हैं,
अभी ये जिला स्तर
ग्रामीणों के द्वारा।
जो बच्चों के अभिभावक हैं, उनके द्वारा बताया गया है साफ तौर पर।
एक लोग पूछे कोई आपने पानी की समस्या की प्रॉब्लम हम लोगों ने, गांव वालों ने टीकमगढ़ जिला
हम अब पूछ रहे हैं आपसे, शिकायत दी थी,
शिक्षा अधिकारी और सभी विभागों में भेज दी है।
शिकायत अच्छा
शिकायत नहीं, हम लोगों ने मतलब सूचना।
सूचना के तौर पर भेज दी। और एक बात
यहाँ पे जो हैंडपम्प है उसमें भी पानी नहीं है और गांव वाले भी करीब 1-1.5 किलोमीटर से पानी लेने जाते हैं।
चलो उसे ठीक है, वो तो
सर एक दूसरी शिकायत है
पानी की बहुत समस्या है, जिससे थालियों में खाना नहीं हो पा रहा।
सर, एक दूसरी शिकायत है। जब आपके पास प्राथमिक शाला का प्रभार था उस समय आपके द्वारा बालक शौचालय का निर्माण कराया गया था, जो आज भी आधा अधूरा है और उसको देखने से पता पड़ता है कि उसकी कितनी दयनीय स्थिति है। बच्चे और बच्ची खुले में शौच जा रही, जबकि उसकी लागत आपके द्वारा उसमें 1.25 लाख रुपया दिखाई गई है, जबकि उसका अगर निर्माण किया जाए आज की स्थिति में तो 20 से 25 हज़ार रुपये में हो जाएगा।
1,21,000 की लागत
आपके यहाँ ऐसे कुछ लोगों ने लगाया है कि प्रधानाचार्य के द्वारा उस समय भारी भ्रष्टाचार किया गया।
शौचालय संबंधित जानकारी तो मैं आपको कोई दे नहीं पाऊंगा, क्योंकि यहाँ पे प्रभारी जो हैं प्रेमलाल सोन हैं, मेरा नाम अशोक कुमार लोधी है और उनसे आप संपर्क कर सकते हो,
सर, ऐसा भी सुनने में आया है कि यहाँ शिक्षक समय पे नहीं आते हैं तथा जो बच्चों का प्रवेश है वो बहुत कम हो रहा है।
उन्हीं के पास प्रभार है। सभी समय पे नियमित आते हैं, 10:30 बजे सभी शिक्षक आ जाते हैं।
अभी आपके विद्यालय में कितने प्रवेश हो चुके हैं नए विद्यार्थियों के?
कौन सी कक्षा के
वही 8, 9, 10
प्रवेश तो हम लोगों ने 2 अप्रैल को कक्षोन्नति करके दे दी
कितनी हो चुकी लगभग?
है। 142 है माध्यमिक में और करीब 80-85 हाई स्कूल में।
सर ऐसे स्कूल से हूँ, अध्यक्ष हूँ हाई स्कूल में, लेकिन एक साल एक परिचय हो गया है।
और सर
मध्य प्रदेश शासन का आदेश भी हो गया था जारी, उसके अनुसार हम आपसे पूछ रहे हैं, जो बच्चों के अभिभावकों के द्वारा आरोप लगाया गया है छुआछूत वाला, उसमें कितनी सत्यता है सर?
सर मैं दोबारा फिर से वही बात करूँगा, ऐसी कोई भी समस्या हम लोगों के सामने आज तक कभी नहीं आई।
लेकिन अभी
उसका कोई प्रूफ हो तो आप बिल्कुल बता सकते हैं।
नहीं, ग्रामीणों ने,
हम लोगों के सामने कोई भी अभी तक ना तो बच्चों के द्वारा, ना अभिभावकों के द्वारा, ना किसी जो हरिजन आदिवासी है यहाँ पे उनका बाहुल्य है, किसी भी द्वारा नहीं ऐसी शिकायत की गई।
लेकिन
लेकिन हमारे कैमरे में ये बात रिकॉर्ड है।
तो आपके।
आप।
nagda के समीप ग्राम पिपलिया मोलू में वहीं के निवासी ग्रामीणों ने अवैध रूप से कब्जा कर लिया और मजे की बात तो ये रही कि प्रशासन को इसकी भनक तक नहीं पड़ी। प्रशासन को जब मीडिया द्वारा अवगत कराया गया तो SDM RP Verma ने कहा कि अगर किसी ने भी इस तरह की कुछ कार्रवाई की है तो उसे बख्शा नहीं जाएगा, तुरंत प्रशासनिक कार्रवाई की जाएगी और चालान भी किया जाएगा।
जो है लोगों की निजी भूमि पर अतिक्रमण कर रहे हैं, निजी भूमि पे कब्जा कर रहे हैं।
देखिए, आप सही कह रहे हैं कि कई भूमाफिया, उनका काम ही होता है कि कमज़ोर वर्ग को दबाकर ज़मीनों पर कब्जे किए जाएं, या ज़मीनें हथियाई जाए, या मकान खाली करवा दिया जाए, ज़मीनें खाली करवा दी जाए। मैं इन चीज़ों को बहुत ज़्यादा बुरा मानता हूँ। पुलिस प्रशासन है, यदि कोई व्यक्ति प्रमाण सहित शिकायत करेगा तो निश्चित रूप से पुलिस भी कार्रवाई करेगी और हम भी करेंगे।
कई शासकीय भूमि, गोचर भूमि पर भी कब्जा किया सर लोगों ने।
देखिए, पटवारी एक रहता।
nagda नगर पालिका CMO को अधिकारियों पर हो रहे हमले पर ज्ञापन देना महंगा पड़ गया। nagda नगर पालिका अध्यक्ष अशोक मालविया ने फोन पर बिना बताए आप ज्ञापन देने क्यों गए? अगर ऐसा करना था तो मुझे बताना था, कहीं इंदौर जैसी घटना आपके साथ ना हो जाए। अध्यक्ष के द्वारा इस प्रकार की खुली धमकी देकर क्या सिद्ध करना चाहते हैं? अब देखना यह है कि इस प्रकार की धमकी देने पर इनके ऊपर क्या कार्रवाई की जाती है। nagda से संजय शर्मा की रिपोर्ट।
साहब नमस्कार।
नमस्कार। ये आज जो ज्ञापन दिया, इसके लिए अपने पास कहीं से कुछ आया था क्या, यूनियन से?
जी जी, यूनियन का ही था। यूनियन ने क्या है कल CMO union.
कौन सी यूनियन का था? तो सीएमओ जाता ना ज्ञापन देने।
नहीं, तो सीएमओ का लिए जाएंगे, सब लोग जाएंगे, क्योंकि कर्मचारियों के साथ वहाँ पर दुर्व्यवहार हुआ है, जो गए थे वहाँ पे कमिश्नर साहब के, है ना।
सब लोग क्यों जाएंगे? हाँ हाँ, तो सीएमओ के कहने से जाएंगे क्या? क्यों जाएंगे सीएमओ के कहने से?
नहीं, सीएमओ कहने थोड़ी ना जाएंगे, स्वयं के कहने से गए हैं।
नहीं, तुम घेर के लेके गए हो, ज्यादा तेज चल रहे हो क्या तुम?
मेरे कहने से नहीं गए, है ना, अपनी स्वेच्छा से गए साहब।
देखो देखो सतीश जी, समझ जाना इतने में ही अच्छा है ना, हद पार मत करना अपनी।
अधपार मैं क्यों अधपार कर रहा हूँ अपनी?
हाँ हाँ हाँ, नहीं तो जो वहां हुआ यहाँ भी हो सकता है संभव, है ना।
नहीं तो कर लीजिए ना, संभव करना, अगर ऐसे ही करना है तो कर रही है आप, है ना।
हाँ, तो फिर ज्यादा ज्यादा समझदार बन रहे हो क्या तुम? तुम्हारे अकेले पे हो रहा है क्या?
अरे तो मैं पूरे
ये किसी भी कर्मचारी को ले जाने से पहले एक बार बात तो कर लेते।
पूरे मध्य प्रदेश में दिया है साहब, सभी नगर पालिकाओं में दिया है, है ना जी।
अरे कोई मध्य प्रदेश में नहीं दिया है यार, कौन से पूरे मध्य प्रदेश में दे दिया? तो कौन सा क्या हो गया?
पूरे मध्य प्रदेश में दिया है, पीएस सर को भी दिया है।
उसके पीछे के जो कारण है वो एक अलग चीज है।
तो जो भी हो, मतलब संघ का निर्णय था, पूरे प्रदेश स्तर का जो संघ है,
संघ का निर्णय था तो वो तुम्हारे तक था ना। ये बोला था उस संघ ने के सारे कर्मचारियों को लेके जाओ तुम, अरे वो नहीं चलते,
सारे कर्मचारी स्वेच्छा से गए हैं, मैं नहीं ले गया किसी को।
कोई स्वेच्छा से नहीं गया। आपने बोला है सबको, मैंने पूरी रिपोर्ट निकाली है।
जी नहीं, जी नहीं, मैंने नहीं बोला, है ना, मैं क्यों बोलूंगा?
ये है ना, ये जो तुम ये जो करते हो ना गुन्नेगिरी, ये बंद कर देना तो ही अच्छा होगा।
मैं नहीं करता कुछ भी, है ना, मैं क्यों करूंगा?
हाँ, नहीं तो मेरे साथ काम करना है ना तो स्पष्ट रह के काम करना।
मैं तो स्पष्ट रह के काम कर रहा हूँ मतलब साहब।
हाँ हाँ, स्पष्ट रह के ही काम करना। ये जो इधर की इधर इधर भी खुश उधर भी खुश, वो वाला मामला नहीं चलेगा मेरे साथ। जिस जगह से आया ना बहुत छोटी है और ये nagda बहुत बड़ी जगह। अभी महीने भर।